Hello to all of you बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्लेटफॉर्म GD BSc classes में बच्चों एक बार फिर से। तो बच्चों यहाँ पर आज हम लोग जूलॉजी के 5th Semester का सिलेबस यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं और 5th Semester में क्या-क्या पढ़ना है, कितनी यूनिट सेमेस्टर है और इसमें हम लोगों को जो पेपर डिस्कस करना है वो है diversity of non chordates, parasitology and economic zoology, ठीक है, जो कि इसमें हम लोग थ्योरी पेपर को कवर करेंगे, ठीक है, किसमें, 5th Semester के अंदर, याद रखिए, ठीक है। तो चलिए आइए देख लेते हैं कि आपको किस तरीके का यहाँ पर पेपर कवर करना है। उसी के साथ साथ यहाँ पर थ्योरी पेपर दो होंगे, आपको आपकी जानकारी को दे, जा, जानकारी के लिए बता दें या कि यहाँ पर थ्योरी पेपर दो होंगे आपके अब की, ठीक है। एक प्रैक्टिकल होगा आपका, दो थ्योरी पेपर होंगे आपके। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा diversity of chordates and comparative anatomy. तो यहाँ पर कुल मिलाकर बात यह है कि थर्ड ईयर के 5th Semester में, थर्ड ईयर के 5th Semester में आपको दो पेपर कवर करने होंगे। एक तो पहला पेपर ये हो गया जैसा कि आपको दिख रहा है थ्योरी लिखा हुआ है, और ऐसे ही यहाँ पर diversity, diversity of chordates and comparative anatomy जो कि थ्योरी पेपर है, और एक आपका जो पेपर होगा वो प्रैक्टिकल का पेपर होगा, याद रखिए। तो यहाँ पर दो थ्योरी पेपर होंगे थर्ड ईयर के अंदर, थर्ड ईयर के 5th Semester के अंदर, ठीक है। उसी तरीके से सिक्स सेमेस्टर में में भी होगा। तो कहने का मतलब ये है कि आपको 5th Semester में दो थ्योरी पेपर आपको पढ़ने होंगे, याद रखिए, ठीक है। कितने, दो थ्योरी पेपर। तो हम लोग यहाँ पर पहला थ्योरी पेपर देखेंगे कि पहला थ्योरी पेपर क्या है, ठीक है, और उसके बाद हम लोग दूसरा थ्योरी पेपर यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो, अ, थ्योरी पेपर डिस्कस कर रहे हैं वो किसके अकॉर्डिंग है, नेशनल education पॉलिसी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर सिलेबस सारा डिस्कस करेंगे, याद रखिए, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं कि आपको 5th Semester में क्या-क्या पढ़ना है। तो 5th Semester की बात करेंगे तो 5th Semester में आपको दो थ्योरी पेपर पढ़ने हैं, याद रखिए। अभी तक आप लोग फोर्थ सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर में, सेकेंड सेमेस्टर में, फर्स्ट सेमेस्टर में आपने देखा कि एक एक ही थ्योरी पेपर होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको 5th Semester में दो थ्योरी पेपर पढ़ने को मिलेंगे, याद रखिए। इस बात का ध्यान रखना है आप लोगों को। तो 5th Semester हम लोग देख लेते हैं, 5th Semester में क्या-क्या है। चलिए ठीक है, दिख रहा है ना सबको बच्चों?
तो यहाँ पर आपको 5th Semester कवर करना है, इसमें कि थ्योरी पेपर फर्स्ट हम लोग देखेंगे, diversity of non chordates and economic zoology, ठीक है। कोर्स टाइटल यानी जो थ्योरी पेपर का नेम है वो है diversity of non chordates and economic zoology, ये जो कि आपका फर्स्ट पेपर है थर्ड ईयर के अंदर, ठीक है। थर्ड ईयर का जो 5th Semester है, 5th Semester का पहला ये पेपर है, याद रखिए, इस बात का ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। तो ये आपका 5th Semester है, याद रखिए इस बात का। तो थर्ड ईयर है ये, जिसमें कि 5th Semester का पहला पेपर जूलॉजी का हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। दो पेपर होंगे 5th Semester के अंदर, इस बात का ध्यान रखना है। और पेपर का क्या नेम है, diversity of non chordates, diversity of non chordates and economic zoology, ये आपका क्या है, थ्योरी पेपर का नाम है, इस बात का ध्यान रखना है। और यहाँ पर आपको क्या-क्या पढ़ना है बच्चों, यहाँ पर आपको लोअर एनिमल से लेकर, यानी लोअर, अ, एनिमल से लेकर, डैट मीन नॉन कॉर्डेट से लेकर कॉर्डेट्स तक के यहाँ पर एनिमल्स को कवर करना है। और मोस्टली यहाँ पर नॉन कॉर्डेट्स ही डिस्कस करने हैं, इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर मोस्टली आपको नॉन कॉर्डेट्स पढ़ना है, जैसे कि प्रोटोजोआ, ठीक है, प्रोटोजोआ, सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थीज, एनेलिडा, ये सारे टॉपिक्स आपके इस सिलेबस के अंदर शामिल किए जाएंगे फर्स्ट पेपर यानी 5th Semester का फर्स्ट पेपर में, याद रखिए। और कोर्स, कोर्स कोड याद रखिए, ये आपका कोर्स कोड है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और ये सिलेबस ऑल यूपी में लागू होता है और सभी यूनिवर्सिटी के लिए है, उत्तर प्रदेश की सभी यूनिवर्सिटी के लिए है 5th Semester, जिसमें कि दो पेपर थ्योरी पेपर होंगे आपके, ठीक है। तो पहला पेपर तो ये हो गया। तो इसके हम लोग 8 यूनिट्स को देख लेते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो यहाँ पर पहला देख लेते हैं हम लोग। देखिए पहला जो यूनिट है आपका, पहला जो यूनिट है वो है फाइलम टू सिलेंट्रेट, यानी पहली यूनिट के अंदर, यानी फर्स्ट यूनिट के अंदर आपको प्रोटोजोआ से लेकर सिलेंट्रेटा तक के एनिमल्स को कवर करना है, जिसमें कि इनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, जिसमें कि प्रोटोजोआ आपको पढ़ना है, पोरीफेरा पढ़ना है और सिलेंट्रेटा पढ़ना है। तो कुल मिलाकर बात है कि प्रोटोजोआ से लेकर सिलेंट्रेटा तक के जो भी एनिमल्स हैं वो आपको यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं फर्स्ट यूनिट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर 7 लेक्चर्स बनेंगे, याद रखिए, हाँ 7 लेक्चर्स बनेंगे इसके। तो कहने का मतलब यह है कि प्रोटोजोआ से सिलेंट्रेटा तक के एनिमल्स, यानी प्रोटोजोआ का जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ना होगा आपको। प्रोटोजोआ में पैरामीशियम, पैरामीशियम का क्या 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 पढ़ेंगे, मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे, रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे। उसी तरीके से पोरीफेरा के अंदर साइकोन जो कि पोरीफेरा का मेंबर है, इसका कैनाल सिस्टम पढ़ेंगे।
फिर आता है सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा भी सिलेंट्रेट्स जो आएंगे जिसमें कि ओबिलिया पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है, और एलिया कहीं कहीं पर पढ़ेंगे कह सकते हैं। तो ओबिलिया मोस्ट है कह सकते हैं, तो ओबिलिया के भी मार्फोलॉजी एंड रिप्रोडक्शन के बारे में डिस्कशन करेंगे, इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर पहली यूनिट के अंदर फर्स्ट पेपर यानी 5th Semester का फर्स्ट पेपर जो है उसको ध्यान रखना है कि प्रोटोजोआ से लेकर यहाँ पर क्या करना है, सिलेंट्रेट्स तक आपको पढ़ना है फर्स्ट यूनिट के अंदर। अब आता है सेकेंड यूनिट। सेकेंड यूनिट में क्या होगा, सेकेंड यूनिट में हमें टीनोफोरा, जो फाइलम टीनोफोरा के मेंबर्स हैं वहां से लेकर निमेटोहेलमिन्थीज या निमेटेहेलमिन्थीज जो, अ, मेंबर्स हैं, निमेटेहेलमिन्थीज जो फाइलम है वहां तक के मेंबर्स को यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें टीनोफोरा के भी जनरल कैरेक्टर्स पढ़ने हैं जिसमें कि इसके सैलिएंट फीचर हम कह सकते हैं। उसके बाद प्लेटी हेलमिन्थीज के अंदर टीनिया सोलियम पढ़ना है, जिसको हम टैप वॉर्म के नाम से भी जानते हैं, टैप वॉर्म यानी जिसको हम फीता कृमि के नाम से जानते हैं, ठीक है, जो कि एक पैरासाइट है कह सकते हैं, एंडोपैरासाइट के फॉर्म में काम करता है। और इसके मार्फोलॉजी एंड रिप्रोडक्शन को भी डिस्कस करना है प्लेटी हेलमिन्थीज में, ठीक है, राइट, इतनी बात समझ में आ गई। उसके बाद आता है निमेटोहेलमिन्थीज या निमेटेहेलमिन्थीज, जिसमें कि हमको एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स, हमारे पेट में जो कीड़े हो जाते हैं ना, तो वो एस्केरिस ही होते हैं एक्चुअल में, तो एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स की मार्फोलॉजी एंड रिप्रोडक्शन को भी डिस्कस करना है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि इस सिलेबस के अंदर, इस सिलेबस के अंदर आपको क्या करना है, diversity of non chordates and economic zoology, जो कि पेपर का नेम है, फर्स्ट पेपर का नाम है, याद, याद रखिए, इस बात का ध्यान रखना है आपको। फर्स्ट पेपर का क्या नाम है, diversity of non chordates and economic zoology, जो कि 5th Semester का पहला पेपर है। इस बात का ध्यान रखना है बच्चे, ध्यान दें क्योंकि कंफ्यूजन में हो जाते हैं बच्चे, ठीक है। तो ये आपका कैसा, कौन सा पेपर है, फर्स्ट पेपर है, ये आपका फर्स्ट पेपर है किसका, 5th Semester का, याद रखिए ये 5th Semester का पहला पेपर है। तो पहला पेपर का क्या नाम है, diversity of non chordates and economic zoology. यहाँ पर नॉन कॉर्डेट्स को मोस्टली देख रहे हैं, तो प्रोटोजोआ किसमें आता है, नॉन कॉर्डेट्स में आता है। क्या उसमें रीढ़ की हड्डी या नोटोकार्ड प्रेजेंट है? नहीं प्रेजेंट है, सीधी सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि यहाँ पर लोअर एनिमल्स को ही पढ़ना है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो यूनिट आता है तीसरा यूनिट, तीसरे यूनिट में हम लोग पढ़ेंगे क्या, तीसरे यूनिट में हम लोग पढ़ेंगे एनिलिडा, फाइलम एनिलिडा, ठीक है। एनिलिडा के अंदर आता है केचुआ, आपने नाम सुना होगा, केचुआ आता है ना, तो हालांकि यहाँ पर केचुआ नहीं पढ़ रहा है लेकिन नेरिस पढ़ना है। एनिलिडा का दूसरा मेंबर है, केचुआ भी एनिलिडा का मेंबर है बच्चों, याद रखिए, इस बात का ध्यान दें। तो यहाँ पर एनिलिडा के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ना है, यानी जनरल कैरेक्टर क्या है फाइलम एनिलिडा के मेंबर्स में, और एनिलिडा के अंदर हमको नेरिस नाम का जो एनिमल है जो कि इसी फाइलम यानी एनिलिडा का मेंबर है, इसके मार्फोलॉजी और इसके रिप्रोडक्शन को डिस्कस करना है, याद रखिए। बहुत ही अच्छा सिलेबस है बच्चों, तो बहुत अच्छे से पढ़ना है हम लोगों को।
उसके बाद आता है फिफ्थ यूनिट, जिसमें कि आपको आर्थ्रोपोड्स को पढ़ना है। आर्थ्रोपोडा के एनिमल्स, जैसे कि आप, आप समझ सकते हैं, जैसे चींटी हो गया आपका, मधुमक्खी हो गया आपका, ये सभी आपके क्या होता है, आर्थ्रोपोडा के होते हैं। हालांकि वो मेंबर्स नहीं पढ़ रहे, लेकिन यहाँ पर पढ़-, पढ़ना है आपको पैलियोमोन। पैलियोमोन क्या होता है, झींगा मछली, सी प्रॉन जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पर आर्थ्रोपोडा के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और आर्थ्रोपोडा का जो मेंबर है, कौन सा मेंबर, पैलियोमोन माल्कोसोनाई, इसका पूरा नाम होता है। तो यहाँ पर प्रॉन यानी झींगा, समुद्री झींगा का मार्फोलॉजी, इसके अपेंडेजेस कितने हैं, ठीक है, 19, अ, पेयर होते हैं अपेंडेजेस के। नर्वस सिस्टम कैसा है और इसमें रिप्रोडक्शन की प्रोसेस कैसे होती है, ये भी आपको पढ़ना है इस फिफ्थ यूनिट, फोर्थ यूनिट के अंदर, याद रखिए। तो आपको पहली यूनिट में प्रोटोजोआ से लेकर सिलेंट्रेट तक पढ़ना है, ठीक है, प्रोटोजोआ से लेकर कहाँ तक पढ़ना है, सिलेंट्रेट तक पढ़ना है। दूसरी यूनिट में आपको टीनोफोरा से लेकर निमेटी हेलमिन्थीज तक पढ़ना है। उसके बाद एनलेडा पढ़ना है, एनलेडा के अंदर नेरिस पढ़ना है। आर्थ्रोपोडा फोर्थ यूनिट में पढ़ना है, जिसमें कि पैलियोमोन पढ़ेंगे। अब आता है आपका फिफ्थ यूनिट, अब आता है कौन सा, फिफ्थ यूनिट। और फिफ्थ यूनिट के अंदर आपको क्या पढ़ना है ये भी बता देते हैं। फिफ्थ यूनिट के अंदर आपको पढ़ना है मोलस्का ले, मोलस्का से लेकर हेमिकॉर्डेटा तक के मेंबर्स जो आते हैं। देखिए मोलस्का एक फाइलम है और हेमिकॉर्डेटा भी एक फाइलम है, याद रखिए। तो मोलस्का से लेकर, मोलस्का में हम मोलस्का के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे, ठीक है। मोलस्का के बाद मोलस्का में क्या पढ़ेंगे हम लोग, पाइला, पाइला घोंघा जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, घोंघा, हिंदी में घोंघा बोलते हैं। तो घोंघा की मार्फोलॉजी, उसका शेल कैसे बना है, शंख वगैरह देखा है ना आप लोगों ने, तो वही उसी तरीके से छोटे-छोटे होते हैं जिसको पाइला ग्लोबोसा के नाम से जानते हैं। तो पाइला के मॉर्फोलॉजी, इसका शेल कैसे बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना है, सीधी सी बात है। री-, इसमें रेस्पिरेशन कैसे हो रहा है, इसका नर्वस सिस्टम कैसा है और इसमें रिप्रोडक्शन कैसे हो रहा है, पाइला का यहाँ पर आपको पढ़ना है, किसके अंदर, मोलस्का के अंदर। इस बात का ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पर फो-, फिफ्थ यूनिट के अंदर आपको मोलस्का से लेकर हेमिकॉर्डेटा तक के मेंबर्स को पढ़ना है और इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ना है। उसके बाद मोलस्का के बाद आता है इकाइनोडर्मेटा। क्या आता है बच्चों, इकाइनोडर्मेटा। तो इकाइनोडर्मेटा जो मेंबर्स, जिसमें स्टारफिश आपने नाम सुना होगा, या स्टारफिश के अलावा दूसरी भी और भी मेंबर्स होते हैं इकाइनोडर्मेटा के। आपने लोअर CLASSES में स्टारफिश, ता-, तारा मीन या तारा मछली का नाम सुना होगा, वो इकाइनोडर्मेटा का मेंबर होता है। तो यहाँ पर आपको पेंटासिरोस, पेंटासिरोस को पढ़ना है। हालांकि ये एस्टेरियस नहीं है, लेकिन यहाँ पर पेंटासिरोस ये भी पा-, पांच भुजाओं वाली स्ट्रक्चर होती है, एक, एक एनिमल होती है। तो इकाइनोडर्मेटा के अंदर ये एनिमल आपको पढ़ना है जिसका नाम है पेंटासिरोस, और इसके मार्फोलॉजी और इसके वाटर वैस्कुलर सिस्टम को आपको पढ़ना है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि यहाँ पर मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा आपको अच्छी तरीके से कवर करना है इस पेपर के अंदर, जो कि फर्स्ट पेपर 5th Semester का bsc 3rd year 5th semester zoology का पहला पेपर डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें कि आपको 8 यूनिट कवर करनी है। उसके बाद आता है आपका, उसके बाद आता है आपका 6th unit, ठीक है, पांचवा यूनिट हो गया। मोलस्का से हेमिकॉर्डेटा तक के मेंबर्स पढ़ लिए हमने, यानी इसमें मोलस्का और इकानोडर्मेटा आपको पढ़ना है कुल मिलाकर। अब आता है वेक्टर एंड पेस्ट। वेक्टर मतलब वाहक और पेस्ट जो कीट जो है, यानी ऐसे पेस्ट आप लोग समझते ही होंगे। पेस्ट का मतलब क्या होता है कि, अ, जो ऐसे इंसेक्ट जो कि हार्म पहुंचाते हैं फसलों को या एनिमल्स को या हम लोगों को, तो उनको पेस्ट बोल सकते हैं। और वेक्टर मतलब वाहक। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो वेक्टर एंड पेस्ट पढ़ने हैं आपको, जिसमें कि इनकी लाइफ साइकिल को डिस्कस करना है। लाइफ साइकिल लिखा है, life cycle their control of following pest, जिसमें कि गंधीबग, गुंधीबग जिसको बोलते हैं, और sugar cane leaf hopper, rodents, termites and mosquito and its control. तो कुल मिलाकर बात यह है कि इस, इस पेपर, इस पेपर के 6th unit में, छठी जो यूनिट है आपकी, इसमें आपको वेक्टर एंड पेस्ट पढ़ने हैं, जिसमें कि कुछ इंसेक्ट दिए गए हैं जो कि क्या करते हैं, जैसे गंधी बग है, ये चावल के ऊपर ग्रो करता है, चावल के ऊपर इन्फेक्शन, उम, अपनी लाइफ साइकिल को प्रोसेस करेगा। शुगर केन लीफ हॉपर, जो कि, अ, शुगर केन जो होती है उनकी पत्तियों को खाता है, कह सकते हैं। रोडेंट्स, जिसमें चूहा वगैरह आता है, खरगोश वगैरह आते हैं, रोडेंट्स कहलाते हैं। Termites and mosquito and their controls, termites को भी पढ़ना है और मॉस्क्यूटो को भी पढ़ना है। तो इनकी पूरी लाइफ साइकिल आपको पढ़नी है, टर्माइट्स और मॉस्क्यूटो की भी। तो ये हो गई आपकी, आ, कौन सी यूनिट हो गई बच्चों, 6 यूनिट हो गई। अब आता है 7 यूनिट। 7 यूनिट में आपको इकोनॉमिक जूलॉजी पढ़नी है, जिसमें कि एनिमल ब्रीडिंग एंड कल्चर में पिसी कल्चर आपको पढ़ना है। तो एनिमल ब्रीड्स, एनिमल ब्रीड्स कैसे बनाई जाती हैं, जिसमें कि पिसी कल्चर, मत्स्य पालन, मत्स्य, मत्स्य पालन जिसको बोलते हैं, यानी मछलियों का पालन कह सकते हैं, इसमें यहाँ पर पढ़ना है आपको इकोनॉमिक जूलॉजी के अंदर, ठीक है। तो यह हो गया इकोनो-, इकोनॉमिक जूलॉजी फर्स्ट। और ऐसे ही 8th unit के अंदर भी इकोनॉमिक जूलॉजी आपको पढ़ना है, जिसमें कि ये इकोनॉमिक जूलॉजी का पार्ट 2 है, जिसमें कि आपको सेरीकल्चर यानी रेशम कीट पालन, फिर कामा एपीकल्चर मधुमक्खी पालन, लाख कल्चर यानी लाख का कल्चर कैसे किया जाता है, कामा बल-, बर्मी कल्चर, बर्म्स जो, अ, जो बर्म्स जो होते हैं उसको कैसे हम बनाएंगे, ठीक है। तो बर्मी कल्चर भी यहाँ पर आप लोगों को पढ़ना है। जैसे कि, अ, आपका बर्मी कल्चर में।
जैसे केचुआ वगैरह है, तो बर्मी कल्चर यहाँ पर भी पढ़ना है, याद रखिए। तो यहाँ पर sericulture, apiculture, lac culture, vermiculture, क्योंकि बर्म्स को बनाएंगे तभी तो जो जो बड़े बड़े एनिमल्स हैं उनको खाएंगे कह सकते हैं, तो उनका कल्चर कैसे करेंगे। तो कुल मिलाकर बात ये है, आपको आठ यूनिट्स कवर करनी है फर्स्ट पेपर जूलॉजी के फ़िफ्थ सेमेस्टर के फर्स्ट पेपर में। याद रखिए, एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, अब की फ़िफ्थ सेमेस्टर में आपको दो पेपर थ्योरी पेपर कवर करने होंगे। कितने? दो थ्योरी पेपर। ये तो फर्स्ट हमने कवर कर लिया जिसका नाम है diversity of non chordates and economic zoology, याद रखिए, ठीक है। इतनी बात आपको ध्यान रखनी है, इस बात का आपको ध्यान देना है, इस बात का सभी लोगों को क्या करना है, ध्यान देना है। ये फर्स्ट पेपर था आपका बच्चों, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा पेपर। दूसरा पेपर जो आएगा, दूसरा पेपर भी आएगा ना आपका भाई, एक पेपर में नहीं होगा ना काम, क्योंकि थर्ड ईयर है तो थर्ड ईयर में दो दो पेपर आपको कवर करने होंगे थर्ड ईयर के फ़िफ्थ सेमेस्टर में, ऐसे सिक्स्थ सेमेस्टर सेमेस्टर में भी होगा। डाइवर्सिटी ऑफ कॉर्डेट्स, अभी तक आपने फर्स्ट पेपर में यानी सेमेस्टर फिफ्थ का जो फर्स्ट पेपर था, ये आपका कौन सा पेपर है, ये आपका सेकंड पेपर है फ़िफ्थ सेमेस्टर का। फ़िफ्थ सेमेस्टर का ये क्या सा कौन सा पेपर है, सेकंड पेपर है, और इस पेपर का नाम है diversity of chordates and comparative anatomy. यहां पर आपको कॉर्डेट्स पढ़ना है। इसमें कौन सा पढ़ रहे थे, नॉन कॉर्डेट्स पढ़ रहे थे, ठीक है। नॉन कॉर्डेट्स और इकोनॉमिक जूलॉजी में कुछ कॉर्डेट्स आते हैं, लेकिन यहाँ पर एक्चुअल में डाइवर्सिटी पढ़नी किसकी, कॉर्डेट्स की। वहां पर हम लोग डाइवर्सिटी किसकी पढ़ रहे थे, नॉन कॉर्डेट्स की डाइवर्सिटी पढ़ रहे थे फर्स्ट पेपर में, यानी सेमेस्टर फिफ्थ का third year, BSc third year fifth semester zoology का फर्स्ट पेपर में हम लोगों ने नॉन कॉर्डेट्स पढ़ा। अब हम लोग फ़िफ्थ सेमेस्टर के सेकेंड पेपर में डाइवर्सिटी ऑफ कॉर्डेट्स पढ़ेंगे, यानी कॉर्डेट्स का क्या डाइवर्सिटी है और इसके कॉम्पैरेटिव एनाटॉमी क्या है, कैसी तुलनात्मक शरीर की संरचना है या शारीरिकी इनकी कैसी है, तो ये आपको पढ़ना है किसके अंदर, किसके अंदर, ठीक है, सेकेंड पेपर के अंदर। तो याद रखना है फ़िफ्थ सेमेस्टर में आपको दो थ्योरी पेपर पढ़ने होंगे, देखिए आठ यूनिट्स इसमें भी हैं, तो हम लोग देख लेते हैं फर्स्ट यूनिट, इसमें भी आठ यूनिट है बच्चों।
इसमें भी आपको आठ यूनिट है, तो इसमें डबल मेहनत करनी पड़ेगी आपको भाई फ़िफ्थ सेमेस्टर में और सिक्स सेमेस्टर में, आपको याद रखिए, ठीक है। तो पेपर का नाम हमने बता दिया, इसमें diversity of chordates and comparative anatomy इस पेपर का नाम है। तो यहाँ पर आपको क्या पढ़ना है, देखिए यहाँ पर आपको पढ़ना है origin of chordates and hemichordates. यहाँ पर किस तरीके से ओरिजिन हुआ है कॉर्डेटा का, सीधी सी बात है नॉन कॉर्डेट से ही कॉर्डेट्स बने हैं, ठीक है। तो कॉर्डेट्स का ओरिजिन कैसे हुआ है ये आपको पढ़ना है, ठीक है। और classification of phylum Chordata up to classes, यानी जो कॉर्डेट्स हैं उनका क्या क्लासिफिकेशन है, और आपको यहाँ पर क्लासिफिकेशन तक, सॉरी CLASSES तक आपको बताना है पूरा क्लासिफिकेशन कि कितने CLASSES हैं कॉर्डेटा के, ठीक है। जो भी, जो भी कॉर्डेट्स के मेंबर्स हैं उसमें फाइलम कितने हैं, सब सॉरी सब फाइलम कितने हैं, CLASSES कितने हैं, सब CLASSES कितने हैं, ये सभी बातें आपको बतानी होगी। उसके बाद हेमी कॉर्डेटा जो कि एक सब फाइलम है कॉर्डेटा का, तो इसके एक जनरल कैरेक्टर, क्लासिफिकेशन, और यहाँ पर इसका एक मेंबर भी है हेमी कॉर्डेटा सब फाइलम का, जिसको ना, जिसका नाम है बेलेनोग्लासस, ठीक है। क्या नाम है इसका? बेलेनोग्लासस। तो बेलेनोग्लासस का यहाँ पर क्या करना है, हैबिट एंड हैबिटेट, मार्फोलॉजी, इसकी एनाटॉमी, इसकी फिजियोलॉजी, और इसमें डेवलप, इसका डेवलपमेंट कैसे हो रहा है बेलेनोग्लासस का, जो कि फाइल सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा का मेंबर है, तो ये भी आपको डिस्कस करना है इस सिलेबस के अंदर, याद रखिए, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। दैट्स क्लियर, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। ये पहली यूनिट है, तो पहली यूनिट में आपको कॉर्डेट्स की ओरिजिन बताना है और हेमी कॉर्डेट्स में बेलेनोग्लासस के habit and habitat, morphology, anatomy, physiology and इसकी डेवलपमेंट को डिस्कस करना है इस फर्स्ट यूनिट के अंदर, जो कि फ़िफ्थ सेमेस्टर का सेकेंड पेपर है, थ्योरी पेपर है, याद रखिए, ठीक है। दो पेपर होंगे फ़िफ्थ सेमेस्टर में इस बार एग्जाम में, ठीक है। हाँ, अब देखिए बात करते हैं आगे, अब आगे बात करते हैं अगली जो यूनिट है second unit, cephalochordata and urochordata. ये भी क्या है, सब फाइलम है, कॉर्डेटा के ही सब फाइलम है। पहली यूनिट हो गई, पहली यूनिट हो गई। अब सेकेंड यूनिट की बात करते हैं जो है cephalochordata and urochordata. Cephalochordata and urochordata, याद रखिए। सिफेलोकॉर्डेटा एंड यूरोकॉर्डेटा में आपको क्या क्या पढ़ना है, सिफेलोकॉर्डेटा के जनरल कैरेक्टर को पढ़ना है, क्लासिफिकेशन को पढ़ना है, और इसका एक मेंबर है ब्रांकियोस्टोमा, ब्रांचियोस्टोमा या इसको हम एम्फीऑक्सस के नाम से भी जानते हैं, जो कि सिफेलोकॉर्डेटा का मेंबर है। तो एम्फीऑक्सस, जैसे कि यहाँ पर हेमिकॉर्डेटा का बेलेनोग्लासस पढ़ना है आपको, ये मेंबर एनिमल है ये, इसके habit and habitat, morphology, anatomy, physiology, इसके डेवलपमेंट को पढ़ रहे हैं। उसी तरीके से सिफेलोकॉर्डेटा के अंदर ब्रांकियोस्टोमा या एम्फीऑक्सस भी इसको कह सकते हैं। इसके हैबिट एंड हैबिटेट को डिस्कस करना है, मार्फोलॉजी को डिस्कस करना है और एनाटॉमी को डिस्कस करना है और फिजियोलॉजी को भी डिस्कस करना है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि इस यूनिट के अंदर आपको सिफेलोकॉर्डेट्स और यूरोकॉर्डेट्स, तो सिफेलोकॉर्डेटा का यहाँ पर जनरल कैरेक्टर और इसका एक मेंबर ब्रांकियोस्टोमा जिसको हम एम्फीऑक्सस के नाम से भी जान रहे हैं, ये डिस्कस करना है। ठीक है, सेकेंड पेपर है ये 5th Semester का। अच्छा, उसके बाद मैंने बताया यूरोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेटा के अंदर क्या पढ़ना है आपको, यूरोकॉर्डेटा का जनरल कैरेक्टर, इसका क्लासिफिकेशन पढ़ना है यूरोकॉर्डेटा का, और यहाँ पर इसका जो मेंबर है वो है हार्डमानिया। हार्डमनिया जो है, हार्डमनिया भी पढ़ सकते हैं, हार्डमेनिया भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो हार्डमनिया जो है इसका, ये किसका मेंबर है, यूरोकॉर्डेट का मेंबर है, ठीक है। इसको हम सी स्क्वाड के नाम से भी जानते हैं। तो ये हार्डमनिया का habit and habitat, morphology, anatomy, physiology and post embryonic development कैसे हो रहा है इसके अंदर, इसकी फिजियोलॉजी क्या है, तो ये आपको पढ़ना है किसमें, यूरोकॉर्डेटा में। यानी कुल मिलाकर बात यह है सेकेंड यूनिट में, यानी 5th Semester का जो सेकेंड पेपर है उसमें आपको सिफेलोकॉर्डेटा और यूरोकॉर्डेटा पढ़ना है, इसके मेंबर्स को पढ़ना है, ठीक है, पर्टिकुलर जैसे कि, आ, सिफेलोकॉर्डेटा का ब्रांकियोस्टोमा और यूरोकॉर्डेटा का हार्डमानिया, ठीक है। ऐसे फर्स्ट यूनिट में बेलेनोग्लासस, ठीक है। अब बात करते हैं थर्ड यूनिट की। किसकी बात कर लेते हैं बच्चा, थर्ड यूनिट की बात करते हैं। तीसरी जो यूनिट है आपकी, तीसरी यूनिट है classification and general characteristics of vertebrates. अब देखिए आपको पता होना चाहिए कि कॉर्डेट्स भी दो टाइप के हैं, एक तो वर्टिब्रेट होता है, दूसरा नॉन वर्टिब्रेट्स होता है। वर्टिब्रेट समझ सकते हैं कि इनके अंदर वर्टिब्री प्रेजेंट होगी, कशेरुकाएं पाई जाएंगी, उनको आप वर्टिब्रेट्स कहेंगे। और एक होता है नॉन वर्टिब्रेट्स, जिसमें कि वर्टिब्री नहीं प्रेजेंट होगा, दैट मीन नोटोकार्ड प्रेजेंट होगा, दैट मीन स्पाइनल कॉर्ड नहीं होगा। क्या प्रेजेंट होगा, नोटोकार्ड प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो उसको हम नॉन वर्टिब्रेट्स बोलते हैं। तो कशेरुकी और आकशेरुकी नाम सुना होगा आप लोगों ने। तो यहाँ पर क्या लिखा है, classification general characteristics of vertebrates, जिसमें कि आपको वर्टिब्रेट्स के क्लासिफिकेशन को डिस्कस करना है और इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को देखना है, जिसमें कि इसके जनरल कैरेक्टर से लेकर इसके डिफरेंट CLASSES को आपको समझाना है क्लासिफिकेशन में, जिसमें कि जो CLASSES हैं वर्टिब्रेट्स के, जिसमें कि class Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves, Mammalia, यहाँ तक आपको सभी के एग्जाम्पल देने और सभी के थोड़ा थोड़ा बारे में लिखना है, याद रखिए, बताना है आपको एग्जाम में, ठीक है। तो पिसीज मतलब वही मछली वर्ग है ये, एम्फीबिया उभयचर वर्ग, रेप्टिलिया सरीसृप वर्ग, एवीज पक्षी वर्ग, मैमेलिया स्तनी वर्ग। तो यहाँ पर कुल मिलाकर बात ये, यहाँ पर आपको वर्टिब्रेट्स के जो CLASSES हैं उसके CLASSES को समझाना है और उसी के साथ साथ इसके एग्जाम्पल भी देना है, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ पर एक टॉपिक और है, poisonous and non poisonous snakes and biting mechanism, यानी जो जहरीले सांप हैं और अजहरीले जो सांप हैं, यानी जिसमें कि जहर पाया जा रहा है, बेसर्प बे स्नेक्स जिनके अंदर जहर प्रेजेंट है और बे स्नेक जिनके अंदर जहर प्रेजेंट नहीं है, उन दोनों को भी आपको यहाँ पर समझाना है। उसी के साथ साथ उसकी काटने की, सर्पदंश की जो क्रिया होती है, बाइटिंग मैकेनिज्म जो होती है, वो भी आपको यहाँ पर बताना है। तो बाइटिंग मैकेनिज्म को भी आपको समझाना है 5th Semester Zoology के सेकंड पेपर में, क्योंकि 5th Semester में आपकी दो पेपर होंगे, एक बार फिर बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। तो यानी को टोटल आपकी जूलॉजी में 16 यूनिट हो जाएंगी बच्चों, कितनी हो जाएंगी दोनों पेपर मिलाकर 16 यूनिट। तो 16 यूनिट कवर करनी है, हाँ बिल्कुल। उसके बाद एक टॉपिक है neoteny and pedogenesis. Pedogenesis and neoteny एक प्रोसेस होती है, तो ये भी आपको पढ़ना है, pedogenesis and neoteny. Migration of birds, birds कैसे माइग्रेट कर रही हैं एक जगह से दूसरी जगह, कैसे जाती हैं अलग अलग समय पर, अलग अलग टाइम पीरियड पर, तो माइग्रेशन ऑफ बर्ड्स यानी पक्षियों का प्रवासन किस तरीके से हो रहा है, ये भी पढ़ना है। उसके बाद डेंटिशन ऑफ इन मैमल्स, जो दंत दांतों को किस तरीके से बांटा गया है स्तनी स्तनी वर्ग के प्राणियों के अंदर, मैमल्स के अंदर, डेंटिशन को भी पढ़ना है कि दांत दांतों को किस तरीके से कैटेगराइज किया गया, टीथ किस तरीके से कैटेगराइज है मैमल्स के अंदर, तो ये भी टॉपिक आपको थर्ड यूनिट में पढ़ना है सेकंड पेपर में, याद रखिए, ठीक है, 5th Semester के सेकंड पेपर में। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, आ, आपका आता है अब फोर्थ यूनिट। फोर्थ यूनिट के अंदर, फोर्थ यूनिट के अंदर आपको क्या पढ़ना है, यहां पर आपको एनाटॉमी पढ़नी है और फिजियोलॉजी पढ़नी है। लिखा हुआ है मैंने comparative anatomy and physiology of vertebrates, ठीक है। इसमें आपको इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम पढ़ना है। इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम मतलब समझते हो, इसमें स्किन आता है, स्किन आएगा जिसमें कि एपिडर्मल रीजन क्या है, स्किन क्या है, ये सब आपको पढ़ना है। कह रहे structure, function and derivative of integuments, derivatives कौन कौन से हैं स्किन के, तो वो भी आपको पढ़ने हैं इसमें। उसके बाद स्केलेटन सिस्टम या स्केलेटल सिस्टम, कंकाल तंत्र भी आपको पढ़ना है। कह रहा overview of axial and appendicular skeleton, या Suspense, suspensorium and visceral arches. तो कुल मिलाकर बात यह है, इस यूनिट के अंदर आपको स्किन से रिलेटेड इंटेग्यूमेंट्री सिस्टम पढ़ना है, अध्यावरण तंत्र पढ़ना है और कंकाल तंत्र पढ़ना है इस यूनिट के अंदर। कौन सी यूनिट है ये? फोर्थ यूनिट है बच्चों, याद रखिए। सेकेंड पेपर 5th Semester की ये 5th Semester है और ये सेकेंड पेपर है, याद रखिए। फर्स्ट पेपर बता चुके हैं, आपकी बार दो पेपर होंगे 5th Semester में, ठीक है। हाँ, अब आता है आपका फिफ्थ यूनिट। फिफ्थ यूनिट में आपका डाइजेस्टिव सिस्टम आएगा, जिसमें कि एलिमेंट्री कैनाल और इससे संबंधित जो भी ग्लैंड्स होती हैं, एसोसिएटेड ग्लैंड्स और डेंटिशन। डेंटिशन हालांकि पहली वाली यूनिट में भी था, जिसमें कि दंत सूत्र आपको बताना है, दंत विन्यास कैसा है, दंत विन्यास कह सकते हैं, दांत कैसे बटे हुए हैं, दांत कौन कौन से प्रकार के होते हैं, ये सब बताना है आपको। तो इसमें आहार नाल, आहार नाल और जो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं या एसोसिएटेड ग्लैंड्स हैं वो आपको पढ़ना है। तो यहाँ पर पाचन तंत्र आपको पढ़ना है फिफ्थ यूनिट के अंदर, ठीक है, पाचन तंत्र याद रखिए, इस बात का ध्यान रखना है। अब आता है आपका, अब आपका आता है कौन सा यूनिट, सिक्स यूनिट। सिक्स यूनिट में आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ना है बच्चों। क्या पढ़ना है? श्वसन तंत्र पढ़ना है और श्वसन संबंधी जो भी आर्गन्स होते हैं अलग-अलग जीवों के अंदर वो भी पढ़ना है। जैसे कि त्वचा भी श्वसन करती है कुछ एनिमल्स में, गिल्स यानी गलफड़े, जैसे मछलियाँ ही ले लो, मछलियों के अंदर गलफड़े होते हैं, क्लोम्स होते हैं, लंग्स जो कि मैमल्स के अंदर यानी हम लोगों के अंदर होते हैं, एयर सैक्स, एयर सैक्स भी पाए जाते हैं, यानी हाँ वायु कोष्ठक, वायु कोष्ठक के द्वारा भी श्वसन होता है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि यहाँ पर एसेसरी रेस्पिरेटरी सिस्टम भी आपको या ऑर्गन्स भी पढ़ने हैं जो कि श्वसन में भाग लेते हैं श्वसन करने के लिए, कुछ एसेसरी सहायक श्वसनांग कहेंगे या श्वसन अंग कहेंगे, इसके अलावा कह सकते हैं। तो skin, gills, lungs, air sacs और इससे संबंधित जो भी ऑर्गन्स होते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित, वो ऑर्गन्स को आपको यहाँ पर पढ़ना है इस यूनिट के अंदर, जिसका नाम है रेस्पिरेटरी सिस्टम, श्वसन तंत्र। तो आपको सिक्स यूनिट के अंदर क्या करना है, श्वसन तंत्र पढ़ना है। क्या पढ़ना है? श्वसन तंत्र पढ़ना है। इस कुल मिलाकर बात यह है, ठीक है। और जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। और इसी तरीके से आपको हम लाइव सेशंस भी देंगे और वीडियो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देंगे। और जो बच्चे हमारे ऐप के ऊपर क्लास करना चाहते हैं, ऐप के ऊपर भी क्लास कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, हमारे ऐप का क्या नाम है? हमारे ऐप का नाम है GD BSc classes, ठीक है। हमारे ऐप का नाम है GD BSc classes. इस पर आपको आसानी से सारी CLASSES अवेलेबल मिल जाएंगी और ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है बच्चों, ठीक है। अच्छा, अगली यूनिट की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। ये अगली यूनिट क्या है बच्चों?
अगली यूनिट है सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसमें कि आपको परिसंचरण तंत्र, हमारी बॉडी में जो फ्लूइड संचरित हो रहा है, घूम रहा है, बह रहा है, परिसंचरण तंत्र आपको पढ़ना है किसमें, सेवन यूनिट के अंदर, जिसमें कि जनरल प्लान ऑफ सर्कुलेशन, कैसे किस तरीके से सर्कुलेशन हो रहा है, इवोल्यूशन ऑफ हार्ट, हमारी जो जो हार्ट जो होते हैं जीवों के अंदर, एनिमल्स के अंदर, हार्ट का फॉर्मेशन, ओरिजिनेशन कैसे हुआ है, एवोल्यूशन कैसे हुआ है, और जो आर्कटिक आर्क्स है वो कैसी है, ये भी आपको पढ़ना है इसके अंदर। उसके बाद urogenital, urogenital system, urogenital system, जिसमें कि succession of kidney, evolution of urogenital duct, types of mammalian uteri. कुल मिलाकर बात यह है कि यहाँ पर यूरोजेनाइटल का मतलब है कि यहाँ पर यूरिनरी सिस्टम से संबंधित यहाँ पर बातें करेंगे कुल मिलाकर, ठीक है। सक्सेशन ऑफ किडनी, किडनी का क्या अनुक्रम है, एवोल्यूशन ऑफ यूरोजेनाइटल सिस्टम, ठीक है, यूरोजेनाइटल सिस्टम या यूरोजेनाइटल डक्ट क्या है यहाँ पर पढ़ना है आपको, और मैमल्स के अंदर कितने प्रकार की यूरोजेनाइटल डक्ट होती हैं वो भी आपको यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी सेवेंथ यूनिट। अब आती है लास्ट यूनिट, और लास्ट यूनिट में आपको नर्वस सिस्टम पढ़ना है और सेंस ऑर्गन पढ़ना है, यानी इसको जिससे कि हम महसूस कर सकते हैं वैसे ऑर्गन्स और नर्वस सिस्टम, जिसमें कि कंपैरेटिव अकाउंट ऑफ ब्रेन, जिसमें कि मस्तिष्क के बारे में आपको पढ़ना है पूरा डिटेल में, और यहाँ पर जो नर्वस सिस्टम है, autonomic nervous system, spinal cord, cranial nerves in mammals, तो क्रेनियल नर्व्स, कपालीय तंत्रिकाएं कितनी हैं मैमल्स स्तनी वर्ग के प्राणियों में, रीढ़ की हड्डी, उसके बाद ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, ठीक है, और ब्रेन भी आपको पढ़ना है किसमें, एट्थ यूनिट के अंदर, यानी ये सेकेंड पेपर है 5th Semester का जूलॉजी का। सेंस ऑर्गन के अंदर संवेदी अंग जो होते हैं, संवेदी अंग कौन-कौन से हैं ये आपको पढ़ने हैं और किस तरीके से, अ, वो काम कर रहे हैं। तो क्लासिफिकेशन ऑफ रिसेप्टर्स, संवेदी अंग या ज्ञानेंद्रियां आप जिसको बोलते हैं ना, ज्ञानेंद्रियां, जैसे कि आपको ज्ञान होता है, जैसे त्वचा महसूस कर रही है, आंखें देख रही हैं, जीभ चख रही है, तो कुल मिलाकर बात ये सेंस ऑर्गन्स को आपको यहाँ पर पढ़ना है। Classification of receptors, brief account of visual auditory receptors in man, देखना, विजुअल कैसे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो ये सब आपको पढ़ना है किसमें, किसके अंदर पढ़ना है, इस यूनिट के अंदर पढ़ना है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि अब की बार आपके दो पेपर होंगे 5th Semester में। कितने? 5th Semester में दो पेपर होंगे। पहला पेपर भी होगा और दूसरा पेपर भी होगा जूलॉजी के अंदर, ऐसे बॉटनी के अंदर भी होगा, ठीक है। तो पहला पेपर भी होगा और दूसरा पेपर भी होगा। क्यों होता है? क्योंकि एक सब्जेक्ट यहाँ पर क्या होता है, रुक जाता है, क्योंकि BSc सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर पे दो पे, तीन पेपर होते हैं, zoology botany chemistry, zoology botany chemistry. Third year में आप एक सब्जेक्ट छोड़ सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार, चाहे आप जूलॉजी छोड़ दीजिए, चाहे आप बॉटनी छोड़ दीजिए, चाहे आप केमिस्ट्री छोड़ दीजिए। इसलिए दो ही सब्जेक्ट रहते हैं थर्ड ईयर के अंदर। तो थर्ड ईयर है तो थर्ड ईयर में 5th सेमेस्टर आएगा, सीधी सी बात है। फोर्थ सेमेस्टर आपका किसमें था, सेकेंड ईयर में था। 5th सेमेस्टर आ रहा है तो 5th सेमेस्टर में डबल पेपर होगा, तो कहने मतलब फर्स्ट पेपर और सेकेंड पेपर दोनों। ऐसे ही बॉटनी में फर्स्ट पेपर सेकेंड पेपर। तो 5th सेमेस्टर में आपको दो पेपर थ्योरी पेपर देने होंगे, याद रखिए, एक सब्जेक्ट के, ठीक है। तो आई होप ये सिलेबस आपको समझ में आया होगा। तो जो बच्चे इस चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरीके से आपको हम लाइव सेशंस प्रोवाइड करते रहेंगे बच्चों। और उसी के साथ साथ जो बच्चे हमारे ऐप के ऊपर क्लास करना चाहते हैं, ऐप पर CLASSES सारी अवेलेबल हो जाती हैं। अगर कोई दिक्कत है तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो वो लोग ऐप का नाम नहीं पता है तो ऐप का नाम है GD B.Sc CLASSES, उसको डाउनलोड करेंगे, उसमें आप अपना नंबर डालेंगे और अपना नेम डालेंगे तो ऐप खुल जाएगा और सारे कोर्सेज आपको दिख जाएंगे, ठीक है। कुछ pdf भी फ्री में पड़ी हुई हैं तो आप उनको भी चेक कर सकते हैं, डेमो के लिए कह सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, all the best बच्चों।